एक बार फिर देखने को मिला रप्तार का कहर पांच लोगों की मौत कान पर टाट मील में हुआ दर्दनाक हादसा तेज रप्तार आ रही इलोक्टोनिक बस ने तीन कार समेत एक मौटर साइकल को इतनी जोरदा टक कर मारी की मौके पर पांच लोग मौत के खाट उतार दिये लगभग एक दर्दन से जाना लोग गंभीर हालत में बताय जा रहे हैं गंभीर हालत में लोगों के लिए नजदी की अस्पताल में भड़ती कराया गया है छेत्रिय लोगों से बात करने पर पता चला कि रात में इलोक्टोनिक बसों की गती इतनी तेज हो जाती है कि कब कौन सा हादसा हो जाए इसका पता लगाना बहुत मुस्किल है यह तक कि कुछ लोगों का यह भी कहना है कि यह रात होते ही बस बाले सराब की मसे में दुथ होकर बस चलाते हैं जिसके करण बड़ा हादसा होता है कहीं ना कहीं इलोक्टोनिक बस चालक की लापरवाय के करण आज पांच लोगों की मोत होगई कानपुर में हमारे यूट्यूब चैनल दाबुंदेलकन पोस्ट को सस्क्राइब करें